प्रिय दोस्तों, मैं संदीप कुमार पटेल आज आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से इस ऊषा इंडक्शन में एक ऐसे फॉल्ट को रिपेयर करेंगे जिसमें हम लाइट में लगाते हैं तब भी हमारा फ़ैन नहीं चलता, हम ऑन ऑफ कर लें लेकिन हमारा फ़ैन नहीं चलता। अगर हम वोल्टेज को चेक करते हैं तो हमें वोल्टेज भी बराबर मिलता है लेकिन हमारा फ़ैन चालू नहीं होता। चलिए इसी प्रक्रिया को हम अब चेक कर लेते हैं कि किस कमी के कारण हमारा फ़ैन चालू नहीं हो रहा है। हमारा जैक भी लगा हुआ है। चलिए अब वीडियो को हम शुरू करते हैं। अब हम अपने मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी पर सेट कर लेंगे। उसके बाद हम वोल्टेज को चेक करेंगे। चेक करने के लिए हमें फ़ैन को जैक, फ़ैन के जैक को निकाल देना होगा। देखिए हमें साढ़े अट्ठारह वोल्ट के आसपास में मिल रहा है। हम फ़ैन भी बदल के चेक कर चुके हैं, लेकिन फ़ैन हमारा ठीक है, फ़ैन में कोई गड़बड़ी नहीं है। चलिए इस साइड से भी हम वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। देखिए हमें अट्ठारह वोल्ट, साढ़े अट्ठारह वोल्ट मिल रहा है। माइनस वाला प्राट जब लगाते हैं तब भी हमें अट्ठारह वोल्ट ही मिलता है, साढ़े अट्ठारह वोल्ट। अब हम आपको फॉल्ट बताएंगे। अब हम जैसे ही अपने फ़ैन के जैक को हम लगाएंगे आपको वोल्टेज में कुछ गड़बड़ देखने को मिलेगा। अब हमारा फ़ैन का जैक लग चुका है। अब एक बार फिर हम वोल्टेज को चेक करते हैं। देखिए माइनस ब्रिज रेक्टिफायर से लेने पर जब हम प्लस अठारह पर जैक के प्लस पॉइंट पर लगाएंगे तो हमें साढ़े अट्ठारह वोल्ट मिल रहा है। और अब हम अपने माइनस के जैक को जब लगाएंगे जैक के माइनस पॉइंट पर, तब हमें three point two zero volt मिलने लगा। एक बार फिर हम माइनस को ब्रिज रेक्टिफायर से लेने पर हमें साढ़े अट्ठारह वोल्ट मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर हमें three point two four volt मिलने लगता है। यह कमी कहाँ से है? यह कमी हमें माइनस वोल्ट ड्रॉप हो रहा है। देखिए फिर से जब हम प्लस वाले प्राट को माइनस वाले जैक पर लगाते हैं तो हमें पंद्रह वोल्ट के आसपास में मिलता है और प्लस वाले जैक पर हमें साढ़े अट्ठारह वोल्ट मिलता है। यह कमी जो है हमारा जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ होता है अस्सी पचास का, उसके कारण से होता है। देखिए यहाँ पर हमें साढ़े अट्ठारह वोल्ट, लेकिन माइनस वाले जैक पर जब हम लगाएंगे तो हमें पंद्रह वोल्ट मिलता है।
इसी अस्सी पचास ट्रांजिस्टर के ख़राब हो जाने के कारण हमें हमारे इंडक्शन में यह फॉल्ट आता है। चलिए अब हम इस ट्रांजिस्टर को रिमूव करेंगे। अगर आप कंटिन्यूटी से चेक करेंगे तो यह ट्रांजिस्टर आपको ओपन नहीं दिखा, ओपन दिखाएगा, शॉर्ट भी नहीं दिखाएगा। चलिए एक बार कंटिन्यूटी से चेक करेंगे हम, लेकिन यहाँ पर चेक करने से हमें न शॉर्टिंग मिलेगी न वैसे भी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
जो है जो है लाइट ना यही हम कैब बनाइन दे।
लेके आज आई गई
देखिए, यह हमने ट्रांजिस्टर को निकाल लिया है।
कहाँ आ गई? आ गई या लाइट नहीं है।
अरे हाँ तसलिया लाइन आई है।
अब हम इस ट्रांजिस्टर के स्थान पर नया वाला ट्रांजिस्टर को लगाएंगे।
इनकर लाइन खराब हो गई है। जैसे कस्बा में लाइन इनकर खराब हो गई गाँव में रहन बहुत सही लाइन रहे एकदम रोड पकड़ के गाँव को अगल बगल देखा ही नहीं।
चलिए अब हम अपने नए वाले ट्रांजिस्टर को लगा लेंगे।
बैठे दस मिनट।
आप अगर चेक करते हैं तो चेक करने में आपको कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है, तभी यह प्रॉब्लम आती है। अगर आपका ट्रांजिस्टर शॉर्ट ना हुआ हो तब भी आप ट्रांजिस्टर को बेहिचक बदल दीजिए। चलिए अब हम एक बार फैन के जैक को लगा लेंगे, तब फिर चेक करेंगे। देखिए, जैसे ही हम फैन के जैक को लगाए हमारा फैन तुरंत चालू हो चुका और हम जब ऑन कर दिए तो हमारा सही काम कर रहा है। ट्रांजिस्टर भी एक बार जब बीप की आवाज़ आती है तो फैन स्लो हो जाता है, उसके बाद फिर चलता है। देखिए अब हम वोल्टेज को नापेंगे। देखिए हमें प्लस पॉइंट पर 18 वोल्ट मिलने लगा, हमारा फैन भी चल रहा है। माइनस पर जो हमें 15 वोल्ट मिल रहा था वह नहीं मिल रहा है। अब मैं 18 वोल्ट बराबर हो चुका है। एक यह पचासी पचास का ट्रांजिस्टर जब ख़राब हो जाता है तब हमारे इंडक्शन में यह फॉल्ट आता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।